आने वाले एपिसोड में हम देखेंगे कि गौरा और धरम इस बात के लिए बहुत जादा खुश हो रहे होते हैं कि कोकिला की हालत तो बच से बत्तर होती ही जा रही है और उसके बचने के चांसे तो अब बचे ही नहीं हैं इस बात से दोनों ही मा बेटे पहुत जादा खुश हैं जिसके बाद मोधी परिवार उनकी इंसल्ट करके उन्हें हुस्पिटल के बाहर चाने को बोल देता है ये कहते हुए कि बस अब तुम दोनों का साया मैं अपनी कोकिला पर पढ़ने भी नहीं दूगी जब हेतल उसको ये बोलती है तब गौरा तो हेतल की शकल ही देखती रह जाती है जिसके बाद वो दोनों बाहर आ जाते हैं धरम और गौरा आपस में खुब खुश होके बात कर रहे होते हैं कि कैसा मज़ा चखाया मोधी परिवार को और वो कोकिला उसका तो काम तवामा होने ही वाला है कि तबी एक जोरदार डंडा परता है उसके सिर पर और उसके काफी खूल निकलाता है और ये कोई और नहीं बलकि एहम है एहम अच्छे से उसकी धुलाई करता है कि उसका सिर ही चक्रा जाता है धरम का गौरा बहुत कोशिश करती है अपने बेटे को बचाने की लेकिन वो बाहर भागते हैं ये तल रोकने की कोशिश कर रही होती है लडाई को कि तभी गोपी उसका हाथ पकड़के उसे रोक देती है ये कहते हुए कि नहीं काकी जी रुख जाईए सब लोग समझ जाते हैं जिसके बाद तभी वहाँ पर पुलिस वाले आ जाते हैं गौरा मोका न इसने यानि कि धरम ने इस पर हमला किया था तभी उसने अपने बचाव में ये सब किया एहम ने एहम ने कुछ भी नहीं किया है तब इंस्पेक्टर भी एहम के साइड ही होता है क्योंकि एहम का ये सारा पसारा प्लान था और वो खुद के भी एक डंडा माल लेता है जिसस सुनके गौरा तो चक्रा ही जाती है